Hello everyone, welcome to lecture number 24 of CCNP course module. दोस्तों लास्ट वीडियोस के अंदर हमने EIGRP start किया था। हमने EIGRP के अंदर टेबल्स के बारे में जान लिया है, स्टैटिक एंड डायनामिक नेबरशिप कैसे होती है, कैसे हम EIGRP की बैकएंड प्रोसेस देखते हैं, ये सारा हमने कर लिया है। आज के लेक्चर के अंदर हम जानेंगे कैसे हम EIGRP के अंदर पाथ चेंज कर सकते हैं। My name is Rajiv Kumar, welcome to A2IT online channel. दोस्तों अगर आपने हमारा चैनल अभी सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें, because CCNP के बहुत सारे वीडियोस हमने ऑलरेडी अपलोड कर दिए हैं और CCNA तो हमने ऑलरेडी पहले से अपलोड किया हुआ है। तो आइए चलते हैं EIGRP के डिजाइन की तरफ। इस वीडियो को लाइक करें, लेटेस्ट टेक्निकल वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल A2IT online को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो यहां पे मैंने GNS3 use किया है। आज मैं एक डिजाइन यूज करने जा रहा हूं जिसमें मैं यहां पे 4 से 5 राउटर यूज करूंगा और इसके अंदर मैं फास्ट ईथरनेट केबल का यूज करूंगा। तो मैंने 5 राउटर यूज कर लिए हैं। तो अगर कन्वर्जेंस का हिसाब हुआ, जैसे मैंने आपको बताया था कि शॉर्टेस्ट पाथ फर्स्ट देखता है, लेकिन ये देखता है के वैल्यूज के हिसाब से। तो हम यहां से पहले डिजाइन बना देते हैं और इसके ऊपर मैं क्या कर देता हूं, आईपी एड्रेस की रेंज दे देता हूं। तो आज मैं जो नेटवर्क यूज करने जा रहा हूं तो ten zero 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 slash thirty, हम एक ही नेटवर्क को सबनेट करके यूज करेंगे। तो टेन जीरो जीरो फोर, because पिछले जितने भी डिजाइन हमने बनाए हैं उस डिजाइन के अंदर हमने एक ही नेटवर्क को सबनेट नहीं किया है। तो इस डिजाइन को इसलिए मैं दोबारा आपके सामने बना रहा हूं ताकि हम क्लियर हो सकें नो ऑटो समरी के कॉन्सेप्ट के बारे में भी। तो यहां पे हमने ले लिया जी ten zero zero sixteen slash thirty और इधर are to के ऊपर मैं एक लूप बैक ले लेता हूं two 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 slash thirty two and इधर लास्ट राउटर are four के ऊपर ले लेता हूं four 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 slash thirty two. तो यहां पे मैं अपने नेटवर्क को ऑन करने जा रहा हूं। सबसे पहले मुझे डिजाइन बनाना है, डिजाइन बनाने के बाद मुझे आईपी एड्रेसिंग करनी है, then मुझे राउटिंग करनी है। क्योंकि अगर मैं यही टेक्निक फॉलो करूंगा तो इस टेक्निक में मैं ट्रबल शूटिंग बड़े इजी तरीके से कर सकता हूं। तो स्टार्ट करते हैं अपने are to से। यहां पे मुझे 3 इंटरफेस पे आईपी देने हैं, सबसे पहले मैं लूप बैक वन दे देता हूं। अगर आपने हमारी लास्ट वीडियोस नहीं देखी हैं तो मेरी लास्ट वीडियोस देख लें, क्योंकि लास्ट वीडियोस के अंदर हमने आईपी एड्रेसिंग एंड राउटिंग का कॉन्सेप्ट अच्छे तरीके से कर लिया हुआ है। F zero by zero ten zero zero one, इसमें टू फिफ्टी टू आ जाएगा, और F A zero by one ये मेरा टेन जीरो जीरो नाइन आ जाएगा, क्योंकि मैंने एट का नेटवर्क यहां पे लिया है। तो अब मुझे अपने नेटवर्क आईडी के हिसाब से देखना पड़ेगा, क्योंकि पहले के नेटवर्क में हम दस बीस तीस चालीस पचास ले लेते थे। उसके अलावा अब चलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक में, नेक्स्ट राउटर में। So interface F A zero by zero, IP address ten zero zero two, तो ये मैंने कर दिया टू फिफ्टी टू, और F A zero by one के ऊपर टेन जीरो जीरो फाइव दे दिया, क्योंकि फोर नेटवर्क आईडी है मेरी और मैं टू फिफ्टी टू से ही सारे नेटवर्क ले रहा हूं। ओके, तो आर फाइव के ऊपर चलते हैं। यहाँ पे F zero by one and F zero by zero है, जिसमें एफ जीरो बाय वन को मुझे जोड़ना है are to के साथ, तो टेन जीरो जीरो टेन का नेटवर्क आएगा, क्योंकि दूसरी साइड मैंने टेन जीरो जीरो नाइन ऑलरेडी ले लिया हुआ है। और F A zero slash zero ten zero zero thirteen done. तो उसके बाद चलते हैं आर सिक्स में। तो, तो दोस्तों मेरा मेन मोटिव आपको दोबारा आईपी एड्रेसिंग करवाने का ये है कि आप आईपी एड्रेसिंग के अंदर स्ट्रांग हो जाइए, चाहे आप एक ही नेटवर्क को सबनेटिंग कर रहे हैं, चाहे आप किसी दूसरे दूसरे नेटवर्क को भी ले रहे हैं, तो आपको कोई कंफ्यूजन ना हो। बाकी अगर आपने आईपी एड्रेसिंग अच्छे से कर ली है तो बहुत अच्छी बात है। आज हम थोड़ा सा EIGRP को अलग तरीके से डिफॉल्ट से भी करेंगे, क्योंकि रिप को तो हमने देख लिया था कैसे हम डिफॉल्ट राउटिंग के थ्रू हम यूज करते हैं, तो इसमें भी हम ये प्रोसेस फॉलो करेंगे। ओके, तो ये मेरा राउटर डन हो गया है। और लास्ट राउटर आर फोर है, interface F A zero slash zero, IP address दे दिया मैंने यहाँ पे, और टेन जीरो जीरो सिक्स दिया यहाँ, और interface F A zero by one ten zero zero eighteen. तो इसी के साथ मेरी आईपी एड्रेसिंग डन हो गई है, और एक लास्ट में लूप बैक लगाना रह गया, वो मैं लगा देता हूं यहाँ पे।
this one. तो आपके लिए हम इस तरीके से वीडियो बना रहे हैं कि आप शुरू से भी अगर सीखना चाहते हैं तो एक एक स्टेप हम इसके अंदर आपको प्रोवाइड कर रहे हैं। अब बारी आती है EIGRP राउटिंग की। तो लास्ट लेक्चर्स के अंदर हमने डायरेक्ट नेटवर्क्स डाले थे, आज वाले डिजाइन के अंदर मैं डालने जा रहा हूं router EIGRP AS number one, network directly network भी जीरो जीरो, वाइल्ड कार्ड भी जीरो जीरो। इसको कर लिया नो ऑटो समरी। इस कमांड का मतलब है कि मेरे साथ जुड़े हुए जितने भी नेटवर्क हैं, अगर मैंने उस पर यह कमांड लगा दी तो सभी नेटवर्क के ऊपर मुझे सिर्फ कॉपी पेस्ट करना है और मेरा काम हो जाएगा। तो अभी थोड़ी देर में आप चेक करेंगे सारे नेटवर्क के ऊपर डी से रूट आने शुरू हो जाएंगे। शो आईपी रूट के अंदर आपको रूट आएंगे D, D stands for dual algorithm. तो आप देख सकते हैं यहां पे डी के साथ रूट आ रहे हैं। कनेक्ट, जो कनेक्टेड रूट होते हैं वो मेरे साथ कनेक्टेड होते हैं, जो डायरेक्टली कनेक्टेड हैं मेरे राउटर के साथ डायरेक्टली कनेक्टेड है। जो डी से रूट आते हैं that stands for EIGRP। तो EIGRP आप कोड में भी देख सकते हैं जो इनडायरेक्ट रूट आ रहे हैं, और देखो इसमें वाया भी आ रहा है। कुछ रूट वाया दस जीरो जीरो दो से आ रहे हैं, कुछ रूट वाया दस जीरो जीरो दस से आ रहे हैं, और आप चेक कर सकते हैं कि एडी सभी की सेम आ रही है। अब फॉर एग्जाम्पल आप रूट चेंज करना चाहते हैं किसी भी नेटवर्क पे जाने के लिए। अब ऑब्वियस है कि अगर फास्ट ईथरनेट केबल लगाऊंगा तो फास्ट ईथरनेट केबल के अंदर स्पीड सभी की सेम होगी। तो टेन जीरो जीरो फोर तक जाने के लिए मेरा टू आ रहा है, फोर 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 तक जाने के लिए मेरा टू आ रहा है, लेकिन दस जीरो जीरो बारह तक जाने के लिए मेरा टेन आएगा, लेकिन सोलह पर जाने के लिए ये करेगा लोड बैलेंसिंग। इधर से भी रास्ता बराबर है, इधर से भी रास्ता बराबर है, ठीक है। तो इस केस के अंदर मैं आपको राउटिंग टेबल पे ले सक, लेके जाता, जाता हूं। अगर आप चाहते हो कि दस जीरो जीरो सोलह तक जाने के लिए या किसी भी रास्ते तक जाने के लिए ऊपर वाला रूट ज्यादा यूज ना हो, तो आप नीचे वाले रूट की जो बाय डिफॉल्ट एडी 90 है इसको कम कर सकते हैं। कैसे, आइए चलते हैं are to के ऊपर। पहले आपको शो आईपी प्रोटोकॉल दिखा देता हूं। तो शो आईपी प्रोटोकॉल में आप चेक कर सकते हैं किस राउटर की, आ, किस गेटवे की एडी आप चेंज करना चाहते हैं, ठीक है। तो यहां पे ये मेरे से दोबारा कमांड लगे, तो मैं यहां से चाहता हूं कि जो मेरा दस जीरो जीरो दस वाला गेटवे है उसकी एडी 90 की जगह 80 हो जाए। तो मैं कमांड लगाऊंगा यहां पे राउटर EIGRP one distance 80, IP source address डालना पड़ेगा मुझे यहाँ पे ten zero zero one, sorry ten zero zero nine, और साथ में डालना पड़ेगा उसका वाइल्ड कार्ड मास्क। अगर मैं ये कमांड डाल देता हूं, थोड़ी देर के अंदर यहाँ पे रूट अपडेशंस चेंज हो जाएंगे। जैसे ही मैं यहाँ पे शो आईपी प्रोटोकॉल का यूज करूंगा, आप यहाँ पे चेक कर सकते हो, देखो रूट चेंजेस का मैसेज भी आ गया, नेबरशिप दोबारा चेंज होने का मैंने आपको बताया नहीं। पांच सेकंड के अंदर हेलो आती है और पंद्रह सेकंड का होल्ड होता है, इसलिए इसने थोड़ा सा टाइम लिया जितनी देर में मैं आपसे बात कर रहा था। तो दस जीरो जीरो दस से जो आ रहा है मेरा डिस्टेंस that is eighty और नेटवर्क आईडी आ रही है टेन जीरो जीरो एट। तो शो आईपी रूट में क्या चेंज हुआ होगा? शो आईपी रूट में रूट मेरे शिफ्ट हो गए हैं उस रास्ते से जिस रास्ते से एडी कम आ रही है। सिर्फ जो मेरा दस जीरो जीरो चार का डायरेक्ट नेटवर्क है आर थ्री से, उसका रूट आपका टेन जीरो जीरो टू से आ रहा है, बाकी सारे रूट टेन जीरो जीरो टेन से आ रहे हैं। तो एडी चेंज करके आप अपने रूट को चेंज कर सकते हो। अगर दोबारा मैं उस कमांड को राउटर EIGRP वन को यहां पे मैं नो कर दूं, या फिर मैं डिस्टेंस हमारा जैसे मैंने कमांड लगाई थी डिस्टेंस 80 की, या मैं इसको 90 कर दूं, दोनों चीजें सेम है। जैसे ही ये 90 होगा, थोड़ी देर के अंदर वही पांच सेकंड और पंद्रह सेकंड कॉन्सेप्ट अपडेशंस आएगी रूट की। रूट जैसे ही अपडेट होगा, दोबारा से जो मेरा 16 वाला रूट है उसके लिए लोड बैलेंसिंग होनी स्टार्ट हो जाएगी। तो थोड़ी देर में ही शो आईपी रूट में जाके आप रूट चेक कर सकते हैं, आपकी दोबारा से लोड बैलेंसिंग स्टार्ट है और दस जीरो जीरो दो से भी रूट आ रहे हैं, दस जीरो जीरो दस से भी रूट आ रहे हैं। अब एडी तो एक तरीका है कि हम स्पेसिफिक रूट चेंज कर रहे हैं। अगर आप लोड बैलेंसिंग का कॉन्सेप्ट चेक करना चाहते हो तो उसके लिए शो आईपी प्रोटोकॉल को चेक कीजिए। शो आईपी प्रोटोकॉल में एक चीज दिखेगी आपको, Maximum Path फोर। अगर आप चाहते हो लोड बैलेंसिंग हो ही ना, तो आप यहां पे Maximum Path फोर को Maximum Path एक से लेके सोलह तक चेंज कर सकते हैं। मैंने वन कर दिया। अब शो आईपी प्रोटोकॉल के अंदर Maximum Path आपका वन शो होगा, मतलब लोड बैलेंसिंग होगी ही नहीं। यहां पे शो आईपी रूट के अंदर कोई भी रूट आपको दो रास्तों से दिखाई नहीं देगा। तो ये था मेरा AD concept and maximum hop का कॉन्सेप्ट, जो Maximum Path का कॉन्सेप्ट था। नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम बात करेंगे मैट्रिक वेट्स के बारे में और हेलो और होल्ड टाइमर के बारे में। इसके अलावा और भी EIGRP के कॉन्सेप्ट है जो हम अपने अगले वीडियोस के अंदर डिस्कस करेंगे। तो थैंक यू सो मच, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you. इस वीडियो को लाइक करें, लेटेस्ट टेक्निकल वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल A2IT Online को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें।